जय श्री राम प्रेमी भक्तों, जब किसी समस्या का समाधान ना मिले तो भगवान से ऐसे प्रार्थना करें। भक्तों, समस्या इस जीवन में हर मनुष्य के साथ है। किसी के पास कम है, किसी के पास ज़्यादा है, किसी के पास छोटी समस्या, किसी के पास बड़ी समस्या है, लेकिन समस्या हर एक के पास है। लेकिन समस्या है तो समाधान भी है, और समाधान बहुत प्रकार के हैं। कोई पैसे से करता है, कोई अपने सहयोगियों के द्वारा करता है, कोई अपने पूजा पाठ से करता है, लेकिन यह जो समस्या है ये स्थायी रूप से समाप्त नहीं होती हैं। अगर स्थायी रूप से समस्याओं का समाधान करना चाहते हैं तो आप भगवान से इस तरह प्रार्थना करें। आप थोड़ा सा ध्यान से सुनें, क्योंकि समस्या हर एक के जीवन में है, हर अपनी, हर कोई अपनी समस्या का समाधान चाहता है। तो अवश्य ही अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको समस्या का समाधान जरूर मिलेगा। आप समस्या में हैं या नहीं हैं, लेकिन फिर भी आपको भगवान से प्रार्थना करनी ही चाहिए, क्योंकि भगवान ने यह मनुष्य शरीर दिया है, उसने कृपा की है तो यह मनुष्य शरीर मिला है। नहीं तो चौरासी लाख योनियों में पता नहीं कितने जीव हैं, नरक घोर नरक भोग रहे हैं। मनुष्य को स्वतंत्र बनाया है और यह भी कहा है कि तू जैसा करेगा वैसा आपको फल भी मिलेगा। लेकिन हम जानते हुए ऐसे कर्म करते हैं जो हमें अच्छे खुद को नहीं लगते हैं, लेकिन फिर भी हम मोहबस, लोभवश, अहंकार के बस फिर भी हम गलत सलत कार्य करते हैं और अपनी समस्याओं को बढ़ाते रहते हैं। तो अपनी सारी समस्याओं को समाप्त करने के लिए आप भगवान से इस तरह प्रार्थना करें, हे भगवान, मैं तेरा हूँ, तू मेरा है। हे परमात्मा, आपने मुझे समस्या दी है तो ये समस्या मेरी ही है, मेरे कारण ही है, मेरे कारण मेरे से कुछ इस तरह से पाप हुए होंगे तो मेरे को समस्याओं का समाधान आप ही दे सकते हैं, आप ही मेरी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं, और तो मेरे कोई सहारा नहीं है, सिर्फ आप ही मेरे एक सहारे हो। अगर आप नित्य प्रति भगवान से ऐसे प्रार्थना करेंगे तो भगवान आपकी ज़रूर सुनेंगे। और एक बात और याद रखें, भगवान से यह भी प्रार्थना करें, हे भगवान, मेरे पे इतनी ज़्यादा समस्याएं आपने दे रखी हैं, इन समस्याओं से मैं हाल बेहाल हूँ। अगर मेरी समस्याएं मेरे कारण हैं और मेरे से पाप कर्म हुए हैं, उन समस्याओं को आप धीरे धीरे मेरे को उनका दंड दें, मैं उनको स्वीकार करूँगा, लेकिन इतना भारी दंड भी न दें तो ताकि मैं उस समस्या से न निकल पाऊँ, मैं हाल बेहाल हो जाऊँ। तो भगवान आपको कृपा करके अपने कृपा निधान है भगवान तो वो अगर आप प्रार्थना करेंगे तो आपकी सुनेंगे भी और आपको वह उस समस्याओं से, उन परेशानियों से निकालने का धीरे धीरे और सहनशीलता के साथ ऐसा प्रयास करेंगे कि आपको के पास समस्या भी हो और आप हाल बेहाल भी ना हो, आप ज़्यादा परेशान भी ना हो। तो भगवान से अगर प्रार्थना करेंगे तो भगवान कोई न कोई रास्ता निकाल देते हैं कि देखो, एक उदाहरण से समझें आप, किसी ने आपसे कर्जा लिया और वो मांग रहा है कि मुझे एक साथ चाहिए, तो आपके पास है नहीं, तो आप उससे अगर प्रार्थना करते हैं कि भाई मैं थोड़ा थोड़ा देता रहूँगा तो वो मान जाएगा अगर आप उसे मनाओगे तो। तो आप अगर थोड़ा थोड़ा देते रहोगे तो आप पर भार भार भी नहीं पड़ेगा और आपका कर्जा भी उतर जाएगा। तो इसी तरह से आप भगवान से प्रार्थना करें, भगवान मेरी समस्याएँ जीवन में हैं तो मैं समस्या का समाधान आपसे ही करवाना चाहता हूँ। आप ही मुझे समस्या से निकाल सकते हैं, क्योंकि तुम्हारे सिवाय मेरे को समस्या का समाधान करने वाला और कोई नहीं नज़र आ रहा है, क्योंकि आप ही इस तरह के मेरे परम दयालु और मेरे परम आराध्य हो। तुम्हारा ही आसरा है और मेरे पास कोई आसरा नहीं है। बाकी सारे आसरे मैंने करके देख लिए और मैं फेल हो गया हूँ। मैं माफ़ी चाहता हूँ। मैं पहले ही अगर आपकी शरण में आ जाता, आपसे प्रार्थना करता तो मेरी समस्याएँ इतनी जटिल नहीं होती। तो भगवान आपकी ज़रूर सुनेंगे, लेकिन एक बात और ध्यान रखें, आप प्रार्थना करें तो एकाग्र मन से करें, विश्वास के साथ करें और लगातार करते ही रहें। तो प्रार्थना करने से आपकी धीरे धीरे समस्याएँ सारी समाप्त हो जाएँगी और भगवान आपको फिर प्रेम भी देंगे, अपनी भक्ति भी देंगे, लेकिन प्रार्थना आप प्रतिदिन करें, ऐसा हमारा मानना है। बाकी अर्जी हमारी है, मर्जी आपकी है। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।